आज है साल का पहला भयंकर सूर्य ग्रहण। इतने बजे से शुरू होगा और इतने बजे मोक्ष काल होगा, बताएंगे इस वीडियो में सूतक का सही समय, ग्रहण की टाइमिंग। भूल से भी ना करें ये गलतियां ग्रहण के समय। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि यह जानकारी सभी को मिल सके। तो आज यानी 8 अप्रैल को साल का पहला सूर्य ग्रहण लगने वाला है। यह सूर्य ग्रहण मीन राशि और रेवती नक्षत्र में लगने जा रहा है। साल का पहला सूर्य ग्रहण चैत्र अमावस्या के दिन लगने जा रहा है। ज्योतिषियों के माने तो सूर्य ग्रहण खगोलीय घटना है। सूर्य ग्रहण तब लगता है जब चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच में आ जाती है, जिससे सूर्य की दृष्टि पूरी तरह या आंशिक रूप से अवरुद्ध हो जाती है। सूर्य ग्रहण की टाइमिंग क्या है? सूर्य ग्रहण आज रात नौ बजकर बारह मिनट से शुरू हो जाएगा और इसका समापन 9 अप्रैल यानी कल रात दो बजकर बाईस मिनट पर होगा। इस सूर्य ग्रहण का मध्य समय रात ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट पर होगा। यह पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा जो भारत में दिखाई नहीं देगा। सूर्य ग्रहण की कुल अवधि पाँच घंटे दस मिनट की होने वाली है। अगर बात की जाए सूर्य ग्रहण के सूतक काल की, सूतक काल आज सुबह नौ बजकर बारह मिनट से शुरू हो जाएगा। सूर्य ग्रहण का क्या है प्रभाव? सूर्य ग्रहण का प्रभाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा। दुनिया भर में इस सूर्य ग्रहण से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल-पुथल मचा सकता है। शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक स्थिति हिल सकती है। ये परिवर्तन विश्व भर में युद्ध और विस्फोट के संकेत दे रहा है। सूर्य ग्रहण में क्या सावधानी बरतें? ग्रहण काल के दौरान सामान्यतः सूतक लग जाता है। इस काल में बहुत सारी सावधानियों का पालन करना पड़ता है। हालांकि यह ग्रहण भारत में दृश्यमान नहीं होगा, इसलिए नियमों के पालन की कोई आवश्यकता नहीं होगी। गर्भवती महिलाओं को चिंता की कोई आवश्यकता नहीं है।